चलो अब आगे देख लेते हैं हिंदी सब्जेक्ट के जो प्रश्न बैंक है इसमें भावार्थ भी आपको देखने को मिलेगा। तो सप्रसंग भावार्थ आपको लिखना है। तो चार नंबर के प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा। तो इसमें टोटल आठ प्रश्न दिए हुए हैं और इन आठों प्रश्नों में आपको सप्रसंग व्याख्या करना है, मतलब भावार्थ और व्याख्या दोनों एक ही है, ठीक है। तो सप्रसंग आपको व्याख्या करना है और चार नंबर क्वेश्चन आएगा। तो आपको आ, मतलब यहाँ पे जितने भी प्रश्न बैंक में क्वेश्चन है वो सारे का मैं आपको आंसर प्रोवाइड करा रहा हूँ। यहाँ पे जो एक प्रश्न है इसका आंसर आपका परीक्षा अध्ययन में नहीं है, बाकी सभी सभी जितने भी है वो सभी के सभी आपको परीक्षा अध्ययन में बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो आप बाकी को परीक्षा अध्ययन में जितने भी आप ढूंढ सकते हैं ढूंढ लो और वहाँ पे टिक कर लेना, ठीक है। और जो नहीं है उसको मैं मैं उसको आपको दे दूंगा, ठीक है। कौन सा नहीं मैं आपको बता दूंगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, यहाँ पे देखो पहला है, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस सहत सनेत तगातैं नाहिन मन अनुरागी। पुरइनी पातर रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। जो जल माह तेल की गागरी, बूंद न तो को लागी। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबला हम भोरी, गुर चांटी तौ पागी। ठीक है, तो ये ये जो है ये एक प्रकार से कविता है। तो कविता को हम कविता जैसे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आपको इसी तरह से पढ़ना है। अब इसके संदर्भ और व्याख्या देख लेते हैं। तो संदर्भ में आपको क्या लेना है, संदर्भ में आपको जितने भी संदर्भ आप बनाओगे तो उसमें आप सिर्फ दो चीज़ याद रखना, संदर्भ में पाठ का नाम याद रखना और दूसरा है उसके कवि या लेखक का नाम याद कर। गद्यांश रहेगा तो लेखक का नाम याद करना है, और जब कविता रहेगा इस तरह से तो आपको क्या याद करना है, तो आपको कवि का नाम याद करना है। तो ये कौन से पाठ से लिया गया है, तो ये जो पाठ से लिया गया है ये है पद पाठ से लिया गया है। तो देखो कैसे बनाना है आपको संदर्भ, सभी में एक जैसा बनाना, अलग नहीं बनाना है। मैं आपको सिर्फ एक प्रश्न ही बता रहा हूँ, ठीक है, बाकी आप लोग समझ जाओगे कैसे होगा। देखो संदर्भ कैसे बनाना है, यह पद हमारी पाठ्य पुस्तक के, ठीक है, यह पद हमारी पाठ्य पुस्तक के कौन से पाठ है, पद पाठ से लिया गया है। इसके कवि कौन है, सूरदास। ठीक, समझ में आ गया कौन है कवि, सूरदास। तो देखो दो चीज़ यहाँ पे यूज हुआ, पहला पाठ का नाम और दूसरा है कवि का नाम। तो इस संदर्भ आप आसानी से बना लिए, एक नंबर आपको मिल गई यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद प्रसंग लिखना है। अब प्रसंग में किसके बारे में बोला गया है, ठीक है, जिसके बारे में बोला गया है उसी के बारे में बताना है। तो प्रसंग में आप कुछ भी लिख सकते हो, जरूरी नहीं है कि जो गाइड में दिया वही लिखो, ठीक है। तो प्रसंग में जिसके बारे में कहा गया है उसके बारे में हमें लिखना होता है थोड़ा सा, ठीक है। तो प्रसंग में देखो क्या कहा है, कृष्ण के द्वारा भेजे गए उद्धव से गोपियाँ कहती है कि तुम तुम तो बहुत भाग्यवान हो जो कृष्ण के पास रहकर भी उसके प्रेम में बंध नहीं पाए, ठीक है। तो ये प्रसंग में लिखना है आपको। अब भावार्थ आप देख सकते हो, भावार्थ आपको आपको सिर्फ पढ़ना है, ठीक है। पढ़ने के बाद ही आसानी से याद भी हो जाएगा आपको। इसके बाद काव्य शैली आपको लिखना है। इसी तरह से देखो नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है। दूसरा प्रश्न देखो, दूसरा में भी आपको सप्रसंग व्याख्या वही चीज़ करना है, ठीक है, दूसरा भी सेम है। फिर इसके बाद देखो इसका आंसर भी आपको दे रहा हूँ सभी का, ठीक है। इसके बाद देखो तीसरा प्रश्न देख लो, तीसरा प्रश्न का भी आंसर है यहाँ पे है, मैंने लगा दिया है, ठीक है, देख लो तीसरा प्रश्न हो गया। चलो आगे देखते हैं चौथा। तो आपको समझ में आ रहा है ना कि सप्रसंग कैसे बनाना है, संदर्भ कैसे बनाना है, ठीक है, प्रसंग संदर्भ ये सब आपको आसानी से बनाना आना चाहिए, क्योंकि इन सब में आपको अच्छे से नंबर मिल सकता है। चलो आगे देखते हैं पांचवा प्रश्न देखो, यहाँ पे पांचवा प्रश्न इस तरह से है, ठीक है। छठवां प्रश्न जो है, ठीक है, पांचवा पहले देख लो, इसके बाद देखो छठवां प्रश्न है, अट नहीं रही आ, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, ठीक है। तो ये वाला जो कविता है इसका जो भावार्थ है आपके परीक्षा अध्ययन में नहीं दिया है, मतलब ये टॉपिक ही नहीं है परीक्षा अध्ययन में, और ये अट नहीं रही अध्याय से लिया गया है, ठीक है। तो इसी अध्याय से, और इसके जो लेखक कौन है, सुमित्रा महाजन है ना, एक सेकंड ना, उसके लेखक का नाम क्या है मैं देख लेता हूँ, ठीक है। इसके लेखक का सूर्यकांत त्रिपाठी है, सही, ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी है इसके लेखक का नाम है। तो यहाँ पे ये जो टॉपिक है ये आपके परीक्षा अध्ययन में नहीं दिया है, तो आपके, आपको ये, ठीक है, याद रखना है। यहाँ पे मैं इसको भी इसका आंसर आपको लगा दिया हूँ, यहाँ पे देख लेना, ठीक है। इसके बाद छाया मत छूना का भी है, यहाँ पे छाया मत छूना का आंसर भी देख सकते हो, ठीक है, ये रहा। इसके बाद चलो लास्ट देखते हैं, आठवां प्रश्न है। इसके बाद इकाई एक पूरा खत्म हो जाएगा। तो ये रहा आठवां प्रश्न, इसका भी आंसर आप देख लो, ठीक है। तो आपको हर में क्या लिखना है, एक तो आपको संदर्भ लिखना है, प्रसंग लिखना है और भावार्थ या व्याख्या, उसी को भावार्थ भी बोलते हैं, व्याख्या भी कहते हैं। तो इतना तो आपको हर में लिखना है। इसके बाद काव्य शैली भी आप देख लेना कि कौन से काव्य शैली है, ठीक है, तो इसको भी आप आप लोग लिख लेना, ठीक है। चलो ठीक है, तो इस तरह से पूरा कंप्लीट मैंने करा दिया इसको।